भारत ने विश्व व्यापार संगठन की बैठक में गेहूँ और चावल के निर्यात पर पाबंदी के लगाने के अपने फैसले का बचाव किया है। हालाँकि संगठन के सदस्य कुछ देशों ने भारत के रुख को लेकर चिंता जताई है। डब्ल्यूटीओ की बैठक पिछले हफ़्ते जिनेवा में हुई थी, जिसमें अमेरिका, यूरोपीय संघ ने इस फैसले का सवाल उठाते हुए कहा है कि वैश्विक बाज़ार पर इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। दरअसल भारत ने घरेलू उपलब्धता को बढ़ाने के लिए मई में गेहूँ के निर्यात पर प्रतिबंध पाबंदी लगा दी थी। उसने चावल के टुकड़े के निर्यात पर भी रोक लगाई थी और उसना को छोड़कर गैर बासमती चावल के निर्यात पर 20 फ़ीसदी उत्पाद शुल्क लगाया था। दरअसल चालू खरीफ सत्र में धान की फ़सल की बुआई कम हुई है। ऐसे में घरेलू सप्लाई को बढ़ाने के लिए ये कदम उठाना पड़ा था। अपने फैसले का बचाव करते हुए भारत ने यह स्पष्ट किया है कि चावल के टुकड़े के निर्यात पर पाबंदी इसलिए लगाई गई क्योंकि हाल ही के महीनों में अनाज का निर्यात बढ़ गया है, जिससे घरेलू बाज़ार पर दबाव पड़ रहा था। वहीं गेहूँ के मामले में खाद्य सुरक्षा चिंताओं की वजह से निर्यात पर पाबंदी लगाने की ज़रूरत पड़ी। भारत से चावल की टुकड़े और चावल के अन्य उत्पादों का बड़े पैमाने पर आयात करने वाले सेनेगल ने अनुरोध किया है कि इस कठिन वक्त में खाद्य उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए यह व्यापार खुला रखें। बैठक में Thailand, Australia, Uruguay, America, Canada, Brazil, New Zealand, Paraguay और जापान ने भारत के साथ खाद्य कार्यक्रम को लेकर शांति उपबंध के उपयोग के संबंध में बात करने का अनुरोध किया है। भारत ने धान किसानों को 10 फ़ीसद की सीमा से अधिक समर्थन देने के लिए अप्रैल में तीसरी बार शांति उपबंध का इस्तेमाल किया था। Bureau report, market times TV.